मुंबई क्राइम ब्रांच ने एक इलिगल टेलीफोन एक्स्चेंज को बस्ट किया है इसके तहट केरला, उत्तर प्रदेश और कई जंगों पर रेट्स कंड़क की गई मिलिटरी इंटेलिजेंस और जमू एन कश्मीर पुलिस के साथ मिलकर मुंबई पुलिस ने ये ओपरेशन किया है आए जानते हैं DCP अकबर पठान से किस तरीके का ओपरेशन था ये और इसमें क्या क्या मिला है पठान साब ये बताईए कि किस तरीके का ओपरेशन था कैसे इस बारे में पता चला, कैसे यह exchanges चलाए जाते हैं? इस बारे में पता चली जिससे इस बात की पुष्टी हो गई कि यह सिंद बॉक्स है और इसका इस तरह का दुरूपे हो रहा है इसके चलते हुए हमने कुछ टीम एडवांस टीम बेचके उसकी इंफरमेशन की हस्तागत की मालूमात ली और बाद में डोंगरी पुलिशेशन म के बाद में तीन अलग अलग टीम केरला और यूपी में भेजे गई थी जिसके तरह नोवेडा में एक रेड और साथ में केरला में चांगराम कुलम यहां पर रेड की गई जिसमें आठ सिम बॉक्स सर एक चीज़ जाना चाहेंगे ये राकेट जो चला रहा था यह कौन व्यक्ति था और इसमें क्या देश के बाहर का भी कोई व्यक्ति चामरें अभी जिसको हिरासत में लिया है वो पलकर डिष्टिक का है जो केरला में और इसके साथ में यह जो चलाने वाला सिंडिकित है इसमें देश के बार के भी एक विक्तिका नाम सामने आ रहा है इसके बारे में जाला तत्विश कर रही है चालू जो सर किस तरीके का सहयोग रहा military intelligence और जमु एन कश्मीर पुलिस के साथ मिलकर यह operation किया गया है क्या उनकी तरफ से information आई थी या साथ में मिलकर यह पूरा operation को अंजाम दिया मुंबई पुलिस यह जो operation किया गया था इसमें मुंबई क्राइम ब्रेंच के तीन टीम थे जो पी आई लेवल के officer लीड कर रहे थे उसमें कम से कम 20 officer थे इसके साथ में साइबर के experts थे इसके साथ में military intelligence जमु एन कश्मीर इसके बी officer थे जो field पे हमारे साथ काम कर रहे थे और उस तरसे raid कारवाई होने के बाद में आगे की कारवाई की गई है देख सकते हैं मुंबई पुलिस की बड़ी कारवाई illegal telephone exchange जिसके तहत मुंबई मुंबई ही नहीं मुंबई के इलावा देश के कई इलाकों में लोगों को जब call आते थे तो ऐसा लगता था कि उन्हें किसी local number से call आ रहा है उसे रूट कर D.O.T को Department of Telecom जो है उसे बहुत नुकसान होता था इस तरीके की कतिविदिया नाशनल सेक्योरेटी के लिए भी एक बड़ा रिस्क बन सकती है इसमें बहुत खत्रा हो सकता है इसलिए Military Intelligence इन सारी कतिविदियों पर एक watch रखती है एक कड़ी नजर बनाये रखती है और आप देख सकते हैं तीनों ही एजेंसियों ने मिलकर जमू एन कश्मीर पुलिस, Military Intelligence और मुंबई क्राइम रांच ने एक बड़ा रैकेट बस्ट किया है एक telephone exchange, illegal telephone exchange जो की कई स्टेट से चलाया जा रहा था इस पूरे रैकेट को बस्ट किया है कैमरा परसन मंगेश आमरे के साथ दिवियेश सिंग मुंबई आज